Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम class eight ICSE M.L Aggarwal exercise 11.3 के क्वेश्चन नंबर टू से आपको बताएँगे। ओके बेटा, देखिए क्या कह रहा है, <coughs> समझेंगे। कह रहा है factorise the following two to thirteen, यानी क्वेश्चन नंबर टू से क्वेश्चन नंबर थर्टीन तक आपको क्या करना है, फैक्टराइज करना है। ठीक है, सारी एक्सप्रेशंस को देखिए। क्वेश्चन नंबर सेकंड का फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है जरा देखिए, four P square minus nine. ठीक है स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर टू से लेकर क्वेश्चन नंबर थर्टीन तक एक स्पेशल तरीके की आइडेंटिटी का इस्तेमाल हुआ है, जिसका जिक्र मैं, जिसका इंट्रो मैं पहली वीडियो में आपको दे चुका हूं इस एक्सरसाइज की। 11.3 के पार्ट वन में मैं उसका इंट्रोडक्शन दे चुका हूं, एक बार फिर से बता देता हूं। अगर कहीं पे समझिएगा, अगर कहीं पे A square minus B square form का कुछ लिखा है तो इसका फैक्टराइजेशन क्या होता है, एक ब्रैकेट में लिखते हैं हम ए प्लस बी, दूसरे ब्रैकेट में लिखते हैं ए माइनस बी। समझ में आया बेटा? इस आइडेंटिटी का इस वीडियो में इस्तेमाल है। कौन सा? अगर कहीं पे A square minus B square लिखा है तो एक ब्रैकेट में हम ए प्लस बी लिखते हैं, दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी लिखते हैं। ओके बेटा, क्लियर है? इसके बाद देखो क्या दिया है, four P square minus nine. तो फोर पी स्क्वायर को क्या लिखेंगे, टू पी का होल स्क्वायर, ठीक है, माइनस नाइन को क्या लिखेंगे, थ्री का स्क्वायर। ठीक है बेटा, क्लियर है? इसके बाद देखो ए की जगह पर, ए की जगह पर टू पी आ गया, बी की जगह पर थ्री आ गया। तो इसका फैक्टराइजेशन क्या होगा, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी लिखेंगे, दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी। ए की जगह पर क्या है यहाँ पे, टू पी है, प्लस बी की जगह पर क्या है, थ्री है। ए की जगह पर टू पी है, माइनस बी की जगह पर थ्री है। ये इसका क्या होगा बेटा, फैक्टराइजेशन हो गया। समझ में आया बेटा? अच्छा है। ए की जगह पर यहाँ पर टू पी है, बी की जगह पर थ्री है, ए की जगह पर टू बी रखा, बी की जगह पर थ्री रखा, ऐसे ही ए की जगह पर टू पी रखा, बी की जगह पर थ्री रखा, एक में प्लस लगा दिया, एक में माइनस लगा दिया, दोनों को अलग अलग ब्रैकेट में लिख दिया। क्लियर है बेटा? अच्छे से चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड का पार्ट टू देखो। फोर एक्स स्क्वायर को लिख सकते हैं टू एक्स का whole square, one sixty nine Y square को लिखेंगे। वन सिक्सटी नाइन आपको पता होना चाहिए, थर्टीन का स्क्वायर है, ठीक है, थर्टीन वाई स्क्वायर। आप एक से लेके पच्चीस तक अगर सारे नंबर का स्क्वायर याद कर लेंगे तो आपके लिए ज्यादा आसानी हो जाएगी। ठीक है, ठीक है ना, एक से लेके पच्चीस तक, जैसे थर्टीन का क्या होता है वन सिक्सटी नाइन होता है, जैसे फिफ्टीन का पता हो, ट्वेल्व का पता हो, इलेवन का पता हो, ट्वेंटी वन का पता हो, ऐसे कर करके अगर आपको एक से लेके पच्चीस तक सारे नंबर का स्क्वायर पता है तो आप इस क्वेश्चन को आराम से कर लेंगे। ठीक है, नहीं पता है तो फिर रैंडमली देखिएगा कि इलेवन का हो सकता है क्या, ट्वेल्व का हो सकता है क्या, थर्टीन का हो सकता है क्या। ठीक है, इस तरीके से समझ में आ रही मेरी बात। फिर वही चीज़, ए की जगह पर टू एक्स है, बी की जगह पर थर्टीन वाई है, तो एक ब्रैकेट में हो जाएगा two x plus thirteen Y यानी ए प्लस बी, दूसरी ब्रैकेट में क्या हो जाएगा two x minus thirteen Y.
ठीक है बेटा, क्लियर है अच्छे से। चलो क्वेश्चन नंबर थर्ड का पार्ट वन देखो, nine x square y square, तो ये हो जाएगा नाइन होता है थ्री का, एक्स की पावर टू लिखा है तो एक्स हो जाएगा, वाई की पावर टू लिखा है तो वाई हो जाएगा, ठीक है, पावर टू इसकी होल स्क्वायर, ठीक है, माइनस ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा, फाइव का स्क्वायर लिखेंगे, ठीक है, ट्वेंटी फाइव को क्या लिख सकते हैं, फाइव का स्क्वायर। फिर वही चीज़ एक ब्रैकेट में three x y plus five, दूसरे ब्रैकेट में three x y minus five. Clear है ना बेटा। वैसे इसको देखो सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, इसको लिख सकते हैं आप फोर एक्स का होल स्क्वायर माइनस वन को आप लिख सकते हैं वन का स्क्वायर, ये बात ध्यान रखिएगा। और वन फोर्टी फोर को लिखेंगे ट्वेल्व का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा वन अपॉन ट्वेल्व का होल स्क्वायर, ठीक है बेटा। अच्छा इसके बाद देखो ए की जगह पर फोर एक्स है, बी की जगह पर वन अपॉन ट्वेल्व है, तो एक ब्रैकेट में हो जाएगा four x plus one upon twelve, दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा four x minus one upon twelve. Clear है बेटा अच्छे से। चलो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का फर्स्ट पार्ट देखो, <coughs> समझना थोड़ा सा। यहाँ से पहले एक नंबर आप कॉमन लेंगे, ट्वेंटी और फोर्टी फाइव को सबसे बड़ा नंबर कौन सा है जो डिवाइड करता है, वो नंबर है आपका फाइव, ठीक है। तो फाइव आपने बाहर कॉमन लिया, ट्वेंटी को फाइव से डिवाइड करेंगे फोर आएगा, साथ में x square minus forty five को नाइन से डिवाइड कर, सॉरी फोर्टी फाइव को फाइव से डिवाइड करेंगे नाइन आएगा, साथ में वाई स्क्वायर। क्लियर है, फाइव कॉमन ले लिया, इसको तोड़ के लिख लीजिए, ये हो जाएगा फोर एक्स का whole square, sorry sorry four को लिखेंगे टू का, ठीक है, टू का, टू का, फोर होता है टू का स्क्वायर, टू एक्स का होल स्क्वायर, नाइन किसका होता है, थ्री का होता है, वाई स्क्वायर लिखा है तो वाई, थ्री वाई का होल स्क्वायर। क्लियर है बेटा अच्छे से। फाइव एक ब्रैकेट में क्या हो जाएगा two x plus three y, दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा two x minus three y. Clear है बेटा अच्छे से। इसके बाद देखो सेकंड वाला देखो नाइन अपॉन सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन फोर का होल स्क्वायर, नाइन थ्री का होता है, सिक्सटीन जो है फोर का होता है, माइनस ट्वेंटी फाइव फाइव का होता है, ए बी की पावर टू या ए बी का whole square, five A B का होल स्क्वायर, ठीक है। ए की जगह पर थ्री अपॉन फोर, बी की जगह पर फाइव ए बी, ये ए बी की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, इन दोनों को मिला मत दीजिएगा इससे, ये ए बी हम पोजीशन के लिए कहते हैं, ये ए बी तो एज अ अल्फाबेट कह रहे हैं, ठीक है ना। तो एक ब्रैकेट में हो जाएगा three upon four plus five a b, एक ब्रैकेट में क्या होगा three upon four minus five a b. Clear है बेटा अच्छे से। चलो इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर फाइव का फर्स्ट पार्ट देखो, ये अच्छा है थोड़ा समझिएगा, इसको ओपन नहीं करना है, ठीक है, ओपन करके गलती मत कर देना। Two a plus three b का होल स्क्वायर माइनस, इसको क्या लिखेंगे फोर सी का होल स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाएगा two a plus three b plus four c, A की जगह पर ये है, बी की जगह पर फोर सी है, ए की जगह पर यानी फर्स्ट पोजीशन पे two a plus three b है, बी सेकंड पोजीशन पर फोर सी है, two a plus three b minus four c. Clear है बेटा अच्छे से। इसके, इसके बाद देखो ये हो जाएगा आपका वन का स्क्वायर, वन को वन का स्क्वायर लिख सकते हैं, माइनस बी माइनस सी का होल स्क्वायर। तो एक ब्रैकेट में क्या लिखोगे आप, one plus B minus C ये लिखोगे एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में क्या लिखोगे, one minus B minus C, यही तो लिखोगे ना बेटा। क्लियर है ना ये चीज, समझ में आ रहा है ना। चलो इसके बाद देखो वन, बाहर प्लस है तो ब्रैकेट के अंदर जो साइन है अल्फाबेट का वही रहेगा, बी ब्रैकेट के अंदर प्लस में है तो प्लस में रहेगा, सी ब्रैकेट के अंदर माइनस में है तो माइनस में रहेगा। अब देखो ब्रैकेट <coughs> बाहर माइनस है, ब्रैकेट के अंदर बी और साइन का साइन जो भी हो वो चेंज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि बाहर माइनस लिखा है यहाँ पे। बी ब्रैकेट के अंदर प्लस में है, बाहर आएगा माइनस में हो जाएगा। सी ब्रैकेट के अंदर माइनस में है, बाहर आएगा प्लस में हो जाएगा, और ये आपका आंसर हो जाएगा। ओके बेटा, क्लियर है। चलो फटाक से इसका स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूँ। जल्दी से ले लो बेटा, चलो शाबाश। चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, समझिएगा थोड़ा सा, ठीक है। देखो क्या लिखा है, नाइन एक्स प्लस वाई का whole square minus x square. इसको भी कर लेंगे बेटा आसानी से, ठीक है, हो जाएगा, दिक्कत वाली बात नहीं। देखो इसको कैसे लिखेंगे, इसको लिख सकते हैं थ्री एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर माइनस एक्स का होल स्क्वायर, लिख सकते हैं ना भैया। नाइन को क्या लिखा हमने, थ्री, फिर ब्रैकेट लगाया एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, ठीक है ना, माइनस एक्स का स्क्वायर। क्लियर है ना बेटा अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, बात है तो बता दो। ओके चलो, ए की जगह पर यह है, बी की जगह पर यह है, तो क्या हो जाएगा three x plus y plus x एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा three x plus y minus x, ठीक है। और अगर सिंप्लीफाई करके लिखना चाहो तो इसको प्लस कर लो, मतलब ब्रैकेट ओपन कर लो, तो ये हो जाएगा three x plus three y, three को एक्स से भी मल्टीप्लाई कराया, थ्री को वाई से भी कराया, प्लस एक्स हो जाएगा, इसको भी करा लो, थ्री को एक्स से कराएँगे, थ्री को वाई से मल्टीप्लाई कराया, फिर माइनस एक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा four x plus three y, ये कितना हो जाएगा two x plus three y. Clear है बेटा अच्छे से। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सेकंड पार्ट देखो, two m plus three n का whole square minus three m plus two n का होल स्क्वायर। ए की जगह पर ये है, बी की जगह पर ये, आपको सीधा सीधा बस लिखना है। Two m plus three n plus three m plus two n. अच्छा, जब आपको इस तरीके से दो टर्म वाले गिनती दी हो या दो टर्म वाले मतलब एक्सप्रेशन दी हो तो आप ब्रैकेट लगाना मत भूलिएगा, ठीक है। उसमें क्या होता है, गलती के चांस बहुत कम हो जाते हैं। ब्रैकेट नहीं लगाओगे तो भी सही है, लेकिन वही भी गलती हो सकती है। जाएगा two m plus three n minus three m plus two n.
ठीक है, ये देखो टू एम, और जाहिर सी बात है बाहर क्या है, प्लस है, तो साइन जो है वही रहेगा। लिखना चाहो एक स्टेप और लिख लो, two M plus three N, बाहर प्लस है, ब्रैकेट के अंदर जो भी एंटिटी का साइन जो है वही रहेगा। थ्री एम ब्रैकेट के अंदर प्लस में है, प्लस में ही रहेगा। टू एन प्लस में है, प्लस में ही रहेगा। इसमें चेंज हो जाएगा, क्यों? क्योंकि बाहर क्या है, माइनस है। Two M plus three N का साइन तो वही रहेगा। थ्री एम देखो प्लस में है, बाहर आएगा माइनस में हो जाएगा। टू एन प्लस में है, बाहर आएगा माइनस में हो जाएगा। क्लियर है? टू एम और थ्री एम मिलकर कितना हो जाएगा, five M. Three N two N मिलकर कितना हो जाएगा, five N. Two M three M मिलकर कितना हो जाएगा, minus M. Three N two N मिलकर कितना हो जाएगा, प्लस एन। क्लियर है बेटा अच्छे से? चलो फाइव कॉमन आ रहा है ना, फाइव बाहर निकाल लो, अंदर देखो क्या बचेगा, एम प्लस एन बचेगा, बचेगा ना। यहाँ पे देखो क्या बचेगा, माइनस एम प्लस एन, चाहे एन को पहले लिख दो तो एन माइनस एम हो जाएगा। क्लियर है? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है, समझ गए ना? एन को पहले लिख दिया, माइनस एम को बाद में लिखा है। ऐसे भी लिख देते तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, वो भी करेक्ट होता। ओके, समझ में आ रहा है बेटा अच्छे से? चलो सेवन का फर्स्ट पार्ट देखो क्या कह रहा है, <coughs> समझना, ये भी वही चीज़ है। इसको क्या लिख सकते हो, फाइव ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ट्वेंटी फाइव को फाइव का स्क्वायर लिख दिया, ए प्लस बी की पावर टू थी तो ए प्लस बी और बाहर जाके स्क्वायर लगा दिया माइनस। इसको क्या लिखोगे, सिक्सटीन को फोर लिखोगे, साथ में ए माइनस बी का होल स्क्वायर। क्लियर है? ए की जगह पर पूरा ये है, बी की जगह पर पूरा ये है, तो A square minus B square हो गया। फॉर्मूला क्या होता है, five A plus B plus four A plus B, sorry A minus B है यहाँ पे ना, ये एक ब्रैकेट में हो जाएगा, बीच में प्लस लगा के, दूसरे बाद दूसरी बार क्या होगा, बीच में माइनस लगा देंगे, यही तो होगा ना बेटा। क्लियर है? चलो ओपन कर लेते हैं। ये हो जाएगा five A plus five B, ये कितना हो जाएगा, four A minus four B. Clear है? यहाँ पे देखो five A plus five B, समझ में आ रहा है ना कैसे आ रहा है ये? फाइव को ए से मल्टीप्लाई किया, फाइव ए आ गया, फाइव को बी से किया, फाइव बी आ गया। देखो बाहर माइनस है तो अंदर का साइन जो भी है वो चेंज होगा। ए किसमें है, प्लस में है, ब्रैकेट के अंदर, बाहर आएगा माइनस में हो जाएगा। फोर को ए से किया, फोर ए हो गया। बी ब्रैकेट के अंदर माइनस में है, बाहर आएगा प्लस में हो जाएगा। फोर को बी से मल्टीप्लाई किया, फोर बी हो गया। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है ना? डाउट हो तो समझना। फाइव ए में फोर ए जोड़ देंगे हो जाएगा नाइन ए, फाइव बी में फोर बी घटा देंगे हो जाएगा प्लस बी। फाइव बी में से फोर बी करेंगे तो वन बी आएगा, वन हम आमतौर पर लिखते नहीं, इस वजह से सिर्फ हमने बी लिखा है। फाइव ए में फोर ए माइनस कर देंगे कितना आएगा ए, फाइव बी में फोर बी जोड़ेंगे कितना आएगा नाइन बी।
क्लियर है बेटा? अच्छे से समझ में आया? क्लियर है? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? ओके चलो समझना बेटा, चीज़ें काफ़ी आसान है, बस आपको समझने की देर रहेगी। ओके देखो सेकंड पार्ट देखो सेवेंथ का, nine three x plus two का whole square minus four bracket में टू एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। इसको आप लिख सकते हो थ्री एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर ऐसे करके, इसको फोर है तो ये हो जाएगा two, two x minus one का होल स्क्वायर। ए की जगह पर पूरा ये है, बी की जगह पर ये है, तो एक ब्रैकेट में हो जाएगा three, three x plus two plus two bracket में टू एक्स माइनस वन, एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा three, three x plus two minus two bracket में two x minus one. Solve कर लो, ये कितना हो जाएगा nine x plus six plus four x minus two हो जाएगा नाइन एक्स प्लस सिक्स, ठीक है, minus four x plus two. समझ में आ रहा है ना कैसे किया? देखो यहाँ तो प्लस है तो ब्रैकेट के अंदर जिस गिनती का जो साइन है वही रहेगा। टू को टू एक्स से किया फोर एक्स आ गया, टू को माइनस वन से किया माइनस टू आ गया। यहाँ ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो अंदर का साइन चेंज होगा, टू एक्स प्लस में है माइनस में हो जाएगा, टू को टू एक्स से करेंगे फोर एक्स आ जाएगा, minus one sorry one minus में है प्लस में हो जाएगा क्योंकि ब्रैकेट के बाहर माइनस है, टू को वन से करेंगे टू आ जाएगा। क्लियर है बेटा? अच्छे से चलो नाइन एक्स फोर एक्स को जोड़ेंगे कितना आएगा थर्टीन एक्स, छः में से दो करेंगे कितना आएगा चार आएगा, यही आएगा ना। नाइन एक्स में फोर एक्स माइनस करेंगे कितना आएगा फाइव एक्स आएगा, सिक्स में टू, सिक्स में टू प्लस कर देंगे कितना आएगा एट आएगा, सिक्स माइनस टू करेंगे तो फोर आएगा। समझ में आया बेटा? अच्छे से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्टूडेंट अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.